कैने स्वाइब आपके YouTube चैनल निवूख में आज हम लों बढ़ने चला हैं ACWAC's का दीर सा काउन सथ ज्यादर है bolt लूइस कांसेट को electronic कांसेट भी कहते हैं क्या करते हैं Magnic when कि ऐसे अधर इसके और इंड़ ज्याह्त साहिए जह छोते है इड़ीर श्युन्स उबन की खासित होती है electron acceptor electron acceptor और जो base होते हैं उन्हें बोलते हैं electron donor क्या बोलते हैं electron donor तो अगर कोई पूछे कि Lewis acid क्या होता है तो सबस्क्राइब स्वीच आप टेंडेंसी to accept an electron pair जो electron pair को accept कर सकता है यहाँ लेहां देखीगा electron pair होना चीज़ नहीं है electron नहीं electron pair और यहाँ भी electron pair तो कोई भी सबस्टेंस जो electron pair को accept कर सकता है उसे क्या बोलते हैं base से भी कहते हैं और कोई भी सबस्टेंस जो electron pair को क्या करता है release कर सकता है उसे क्या बोलते हैं base कहते हैं शोड़ा साइक्जाम्पल देखिए अगर मैं F1 की बात करूं और F3 की बात करूं Shandhi बताइए F3 क्या करणा है? आपने में से कितने ट्रो निकाला है? 3 लेक्ट्रो निकाला है तो क्या होगा? तो एलेक्ट्रों डोनर है यह लेक्ट्रों मैं पॉसे निकाल ला है और एक्सटक कर रहा है एक्सटक में करने अट ने एक्सटक्राइब रिखर करные एफ e2 रहा है डिभने मेला भरे इसाइस कीछ आईये वह समक्रोफन प्सफिंब के शीए सब उते all the metallic ions are acids, जैसे Na plus हो गया, जितने भी positive charge वाले होते हैं, metallic ions होते हैं, ठीक है, एक लाइन में लाइन में पूचें, Lewis concept के according, Lewis Acid किसे कहते हैं, Lewis Acid are the substance which have a tendency to accept electron pair, तो electron pair जो accept कर सकता, उसे क्या बोलते हैं, Lewis Acid कहते हैं, और जो electron pair donate कर सकता, जैसे NS3, NS3 पर क्या है, यह देखे, loan pair, इसको क्या बोलते हैं, लोन पेर, इसको क्या बोलते हैं, loan pair, यह दोनेट कर सकता है, पानी को आज तक आप कहते हैं आज तक वाटर को आप कहते हैं लुइस न्यूटर्व कहते हैं लेकिन मैं कहूंगा कि डियर स्ट्रेंट्स यह लुइस बेस है क्यों कि इसके पास एलेट करने के लिए क्या है क्या है यह लोन प्यार जो इलेक्ट्रॉन करने की लोन प्यार है तो वाटर एक्स आज लुइस बेस जितने भी मालीक्व जिस निगेटिव आयंस और माइनस और और नहींस जितने भी निगेटिव आयंस है वह सबके पास एलेक्ट्रॉन होता है और जिसके पास लेक्ट्रॉन है वह सबके सब क्या करने देद लाली लुइस बेस करना है तो लूइस एसी कैसे जंदरी जिसके एक्सर्ट करने इसका सबसे बेस्ट इंजामबल होता तो जितने भी इलेक्टरॉन डिफीशियंट इसपीशिज होती है यह इसके एक्टरॉन के पास आठ एलेक्टरॉन ना हो 8 अकर ना हो करता हो जैसे अभी आपको इसामपल गिजम्वी अग्श्यों अगर आप देखेंगे, यहां देखें दो यह उपलां आप 20 का पॉरॉरिल इश्त इसके पास अच्छा है अब कितनी अक्टरम कर सकता है दो भी में एक लूइस एसिड सा डूण अच्छा बियत्री के बाद एग्जाम का लाता है एफी एग्जाम के लिए पूछता जाता है कमपटिशन में आपके फॉले टेखने वन डे एक्जाम में लूइस बेस एसी क्लास 10 लेवल का जरूर पूछा जाता है यह आपको NCRT का नहीं मिलेगा लेकिन मैं आपको इसलिए पुछा जाता है तो थोड़ते स्वे फोकस करिए एक्जाम के लिए पूछता जाता है जिसके बात करें तो बेस जितने भी निगेटी वह रहां होते है जितने देटी ड़ेगों स्टोव जनकिताल इस कर दो ही यह अब दो इसके एक्टरां डिफीसियर्ट इलेक्टाउन रिच्स्पी होगी एक्टरन रिज इस्प्रिष्पी इसकर क्या मझा व leaning जिसके शींट् जैसे IF7, SF, IF7 हो गया, इसके नावाँ, SF6, SCL6 हो गया, इस अब क्या है, अगर आप ढहां से लेक्ट्राइट हो गया, अब यहां देखे, फास्पोरस के राउन में पाच बॉन्ड बन्ड बन्डा है, एक बॉन्ड में दो लेक्ट्राउं, तो कितने हो गया पास्पोरस प्र चाहां है, है, एक बॉन्ड केंगा, 01 palabra 6, 12 यह ज्यु . इक बॉन्ड spring में बन्डा है तो आट से ज़ादे लेक्ट्राउं हो रहा है कि बॉन्ड गया है, स्वा से बॉन्य नहीं पास्प पास आडब इलेक्ट्राउं और बेस क्या होते हैं इलेक्ट्रॉन प्याट डोनर जिसके पास होगा आपको देखके रख जाएगा कि लोट पेर है कि नहीं है जैसे अमूनिया बहुत कुछ आता है जितनी निगेटिव आयल्स हैं वो सब के सब क्या है दूइस बेस और उसके पास लास्ट जितने भी इलेक और निगेटर्न जोड़ान रिख आप से यादे अधी हो रहा है उसे क्या बोलते हैं लुइस बेस कहाते हैं जानना चाहिए तो यह क्या पेर आपके लिख़ों है जो बाद है इसंद मिख बेस कि नोट कल लिया नोट कर ली फिर आगे पड़ें आप देख है दिखें और न क्या परणे है Incicators क्या हो दिए का इनिकेटर का मताइब इनिकेट करने वाला जो यह बताता है कि the given substance in acid or base इनिकेटर रखेमिकल्स to identify to diagnose the presence by the चहींन स्मेल की है जुँन हो इक होता है चाहित वह बडाप का प्रोमिये ने कीशते है मोथ ऌल्क कूट कूल को में ऄद दूरिचन कल टमारे का पर हुट हे इसमें कलर चेंज होता है और एक होता आल फैक्टरी का मतलब इसमेल ऐसे इंडिकेटर जिनके कलर चेंज होते हैं क्या होते हैं नेचिरल इंडिकेटर कहते हैं ऐसे और दूसरा हे मेथिल आरेंज अन्याज करेंज दो इंडिकेटर एक है फिन अर। त्री और दूसरा हे मैथिल और एट्षिस है जो कि artificial का काम करते हैं तो आए देखते हैं कैसे काम करते हैं तो अगर आप अबसर्ब करेंगे तो यह फिनॉक्थलीन है यह होता है और यह होता है और इसकी और जो होता है और चलिए आपको एसिट दे दिया और बेज दिया अब आप अप मिला लिए फिनॉक्थलीन इंडिकेटर को पिए जैसे ही असिट को मिलाएंगे नो चेंज इन कलर अजैंज लेकर अगर वेस में फिनॉक्थलीन को मिलाएंगे यह किस कुलर को हो तो phenolphthalein base की presence में pink color का हो जाता है जो कि colorless होता है लेकि बाद में pink हो जाता है in the presence of base बेस की बेस में कैसा होता है, पिंक अकसर आप मुवीज में देखते होंगे ना, नोर्स पकड़वाने के लिए सिल गई वाले क्या करते हैं, उसके एक स्लूशन में डिप करते हैं, वो स्लूशन को होता है, फिनक्त्रीन होता है, ठीक, मिथार औरंज जो आरंज उठाते हैं, इसको एसिड में डालेंगे, तो एसिड में जैसे ही मै्थिल आरंज को डालेंगे, ये रेड कलर का होता है, कैसे रगा हुदा है। और देक्त्रीन के मैंमों को ब Secure Coink हम कोई जबता है तो मैंiosis की पटार्डा वह समय है और वो आरेंज कर्ण से वह यलो वह पिसमें क्या होता है सादा ऐसी में उड्ला कुल्पेट में क्या अगर अगर नगता एक होता है universal indicators यह भी आर्टिफिशल होता है pH scale पे बेस होता है pH scale पे बेस जगत color change की बात करें तो pH scale में जो color change नीमोर की है एक होता है green ठीक है तो green color जो होता है green color नंटार ग्रीक है तो रहा उता है लकार दूर्ण होता है और ग्रीन से जैसे जैसे जासे अंधोर इस 個 टरफ जाएगा और हुआ सैक अलब की तरफ जाए कर वह और ओए डायगा सेई कि स्टyson कितना है कितना व है यह हमारे इंडिफाइज करते हैं तो पेजिसें में देखेंगे इक अब अगा काल थे ते डीक की तरब जारह हुआ है तो सबसे पहला आताही norm लिटमस सलूशन बहुत इंपॉर्टेंट है लिटमस सलूशन आई इसके बारे प्लांट होता है लिटमस सलूशन एक हमारा होता है थैलोफाइटा फैमली का थैलोफाइटा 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 फैमली का एक प्लांट होता है वो प्लांट रियल में नहीं होता है जिसको बोलते है लाइकन, क्या बोलते हैं लाइकन, L-I-C-H-E-N, लाइकन जो होता है, डिस्टरिस क्या होता है, थेलोफाइटा फैमिली का लाइकन है, लाइकन से लितमा सोलूशन बनता है, अब कुश्य भी बोलता है कि लाइकन होता क्या है, तो लाइकन के इस्टेट दो एक पायाता है आपका एल्गे और एक पायाता है आपका फंजाई मतलब लाइकन is a symbiotic relationship symbol symbiotic उस्ते sahajivy mutual फायदा आप हमारे साथ ले रहे हैं आप दुसे पायदा लेने मैं आपसे पायदा लिएगा हूँ तो लाइकन कोई प्लांट नहीं है लाइकन is a group of plants which belongs from algae and fungi algae और algae आते हों के सेवाल पंजाई मतलब कवक, algae और fungi दोनों का group होता है और वो group मिलकरके एक साथ सहजीवन में रहते हैं symbiotic relationship उसको क्या बहुते हैं symbiotic, sym, symbiotic relationship कहते हैं तो algae और fungi जब symbiotic relationship में रहते हैं तो उसे क्या बनते है, lichen होते हैं, लाइकन होते हैं, और यह lichen का rhythmist solution होता है इसका real color जो होता है, purple color होता है, यह 1 नमर का aborder बहुत कुछा एंदिता है Lichmas solution का color ऐसा होता है, purple color का होता है इसको S D5 और basic file रहते हैं तो यृट्मस सरुशन दो यहां यहां रहता है एक होता है और एक होता है खार पार्णी मसे जोत है यही कोता है यृट्मस लेक्षा बनता क्या से थेलोफाइटा फैमिली के लाइकंस से बनता है लाइकन क्या होता है यल्ही और फंगाई का सिंबायोटीक रिलेशनसिप साजीवी का सिल्भाइक यह होता है यह अदलों बैस की प्रजेस में ब्लू में गणोड हो जाता है ख्याल दियेगा अगर red rhythmus solution को base में डाल दे तो ब्लू को अगर कोई substance blue color rhythmus solution को red में convert कर रहा है तो वो यह सिप्ड लेकिन अगर कुई सब्सक्राइब अगर यह ब्लू में कर रहा है तो वह क्या है यह कलर चेंग में नेशनल इंटिकेटर निश्च जूसरा प्रॉइंट रिखेंग तो आता है टर्मेरिक या रहा है और गर्वरिक धर घरे देखिए यह का प्रयों तो के दिłam dub Seriously I can't take já a Welsh as a प्रप्रीं तर्मिक लगाईे और साऑपूल'' लगाईे है कि साऑब्रा उठateurs लाओ जाए इस का मतलब क्या है कि यो आपका सोप है वो एक बैस casas turmeric powder in the presence of base क्या हो जाता है रिक हो जाता है रच लेकिं प्सक्का हो जाता है रेट हो जाता है तूसा वाइंट की हो गया पीज़ी कि रेड़ कया बाद रेड केंश रेडember का सुम्शन होता है रेड केंश लेकिन बेज्ब की परिजज में यह रेड कलर से ग्रीन कलर में करनोड हो जाता है श्रीक प्रचार बता है किस तरह ने जोंदा है और अपरके श्राज्न तो इस तरीके से ओनियन और क्लोवायल इसके लाब वनीला तीसरा एक और है वनीला तो ओनियन ग्लोवायल और वनीला इनकी ऑल्फेक्टरी स्मेल का एफेक्ट पड़ता है तो और फेक्टरी स्मेल की बेसे पर ओनियन फ्लोवायल और वनीला यह इंडिकेटर के काम करते हैं यह कलर चेंज दिखा जाया है तो लेटमर्स स्रूप्शन आपके स्लिवस में है निल्की की पैटल्स काम करती है पैटल्स मतलब जानते हैं कलरड़ पार्ट तो उसके बारे म कर लिए बागे द्रोब तरफे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो एक्षर के साथ और आपको टंपित गरगा ऐसी फ्लोचार्ट रहना लिएगा और एक फ्लोचार्ट बिला के पढ़ाही करिएगा ठीक है थैंक्स पर वास्कार वीडियो इसक्विशन स्कॉर्स आप गरिएगा प्लोचार्ट वीडियो